Hello everyone, यह demonstrate करने के लिए कि manhole cover जो होते हैं वो circular क्यों होते हैं मैंने अपनी डोक्टर का यह toy लिया है और उसके लिए मैंने इसके cover के लिए मैंने यह कुछ pieces cardboard के काटे हैं तो यहाँ पर इनको अपन manhole के hole समझ सकते हैं और इनको हम circular cover और ट्राइंगल से अपन cover कर सकते हैं अब एक एक करके देखते हैं कि इनको एक इतनी अच्छी तरीके से कवर कर पाते हैं अगर मैं इस square को मूह करता हूँ तो मूह होने पर भी ये एकदम से इसके अंदर नहीं जा रहा है बट अगर मैं इसको थोड़ा सा diagonally placed करता हूँ तो ये इसके अंदर जा रहा है तो ये straight नहीं जाएगा नीचे बट अगर diagonally ये हो गया by chance तो ये नीचे चला जाएगा अब देखते हैं triangular के साथ क्या होगा triangular को मैं मूह कर रहा हूँ और थोड़ा सा मूह करते में ये इस तरीके से hanging position पे आ जाता है और इस hanging position पे ये बहुत जादा dangerous हो सकता है vehicles के लिए या जो लोग इस road से pass करेंगे जहां पर triangular इस तरीके का cover या duct होगी तो ये again एक problem हो सकता है अब देखते हैं circular में क्या होता है circular में basically इसको में मूह कर रहा हूँ इसली मूह हो पा रहा है यहां पर ठीक है रियल में actually एक cavity रहती है उसके अंदर ही रहता है तो मूह नहीं होता है बट यहां पर ऐसा कुछ नहीं है इसली मूह हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है बट यहां पर अगर में इसको किसी भी कारण से अगर इसको मूह कर रहाना पड़ा है यहां पर यहां पर जंप करता है due to passage of some buses और वहिकल then also it won't get inside the hole यह inside नहीं जा रहा है यह stuck सरूर हो गया है यहां पर कभी कवर अपने देखे हैं बट इसको हलका सा push करने पर यह again flat हो जाता है तो यह again cover कर सकता है तो इसका main reason है कि यह hole के अंदर नहीं जाता और उसको अच्छी तरीके से cover कर लेता है दूसरा reason है कि नीचे जो duct होती है वो भी generally circular होती है क्योंकि circular ज्यादा अच्छी तरीके से strength को bear कर पाती है तो circular duct के लिए circular cover ज्यादा apt रहता है तीसरी इसके अंदर चीज़ है कि circular cover बनाना easy होता है और एक जगा से दूसरी जगा ले जाना भी easy होता है fourth one is that that easily अगर यह misplaced होता है तो इसको easily slide करके आप इसे अपनी position पे ला सकते हैं और इसके अलावा अगर आपको और भी कोई आप बता सकते हैं तो आप comment section में लिख सकते हैं so thank you everyone